Om Shanti. तेईस अगस्त आज बाप दादा विशेष रूप से एक ही बात को एक्सप्लेन कर रहे हैं। मुझे याद करो तो योग अग्नि से तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएंगे, तुम्हारी कमाई हो जाएगी, तुम भरपूर हो जाओगे। बाप को इसीलिए व्यापारी कहते हैं। योग न कहो, याद कहो, याद की यात्रा। कोई विरला मनुष्य ही भगवान से व्यापार करता है। यहाँ देना बहुत कम है, लेना ही लेना है। तो हमें बाबा से व्यापार भी करना है, अर्थात उससे सब कुछ लेना है। हमारे पास तो उसको देने के लिए है भी क्या, लेकिन तन मन धन से उसकी सेवाओं में सहयोग करना है। मुख्य रूप से योगयुक्त रहने का अभ्यास करना है। उसी के संग से हम तर जाते हैं। हमारी नैया जो रावण ने डुबो दी वो पार हो जाती है। हमारी जो गिरती कला होगी वो चढ़ती कला में बदल जाती है। तो बाबा कह रहे हैं, मैं ब्रह्मा के द्वारा आकर तुम्हें ये राजयोग सिखाता हूं जिससे तुम्हें विश्व की राजाई मिल जाती है। कोई भी नहीं जानता कि श्री लक्ष्मी नारायण को विश्व की राजाई थी, वो कहाँ गए, अब कहाँ है वो। तुम्हें मैं राजाई देता हूँ तो मुझे आना पड़ेगा। मेरा जन्म तुम मनुष्यों की तरह नहीं होता। मैं इस देह में प्रवेश करता हूँ, प्रकृति का आधार लेता हूँ, इसलिए शिवरात्रि मनाई जाती है। तो मैं आया हूँ फिर से तुम्हें पुण्य आत्मा बनाने और योग बल से तुम्हारे सभी पापों को नष्ट कराने। देखिए, आत्मा के लिए कहते हैं आत्मा महान आत्मा, पुण्य आत्मा, पाप आत्मा। महान परमात्मा नहीं कहते। आत्माएं ही देवात्मा, पाप आत्मा, पुण्य आत्मा बनती हैं। बाबा याद दिला रहे हैं, जब तुम देवता थे तो पुण्य आत्माएं थे, संपूर्ण निर्विकारी थे। तुमने पाप किए, बाबा तो कहते हैं तुमने बहुत पाप किए हैं, अब योग बल से उन्हें नष्ट करो। पहला पाप किया काम वासना का, दूसरा पाप कौन सा किया? जो बाप सदगति दाता है, जिसने तुम्हें विश्व की बादशाही दी थी, तुमने उसे सर्वव्यापी कह दिया, ग्लानि करने लगे। और भी बहुत सारे पाप हुए, दूसरों को दुख दिया, न जाने कितने पाप। आज तो देख सकते हैं मनुष्य कितने पाप कर रहा है। उसकी वृत्ति पाप की रहती है, पैसा कमा ले चाहे जैसे भी कमाना हो, ईमानदारी समाप्त हो गई है। इसलिए पापों के कारण मनुष्य बहुत कष्ट पा रहे हैं। बाबा कह रहे हैं तुम्हें अब सारे चक्र का दर्शन हुआ है। जैसे हम देख रहे हैं ना सारे सृष्टि चक्र को, इसलिए इसे सुदर्शन चक्र कहते हैं। हमें दर्शन हो गया, हम कितने महान थे, पवित्र देवी देवता, श्री लक्ष्मी नारायण का राज्य, कैसे हम धीरे धीरे उतरे। वहां जनसंख्या बहुत थोड़ी थी, आबादी थोड़ी थी, सभी आत्माएं स्वीट होम में रहती थी, फिर धीरे धीरे बढ़ती गई। अब कितने ढेर मनुष्य हो गए हैं। अब मेरा काम है सबको वापस ले जाना। तो अभी तुम्हें बहुत अच्छा योग अभ्यास करना है, क्योंकि जब इस संसार में हाहाकार हो जाएगी तब तुम योग नहीं कर पाओगे, बहुत हंगामे हो जाएंगे, उसका इफेक्ट बहुत ज्यादा आएगा। उसके बाद फिर जय जयकार होगी। तो बाबा हमें बार बार सावधान करते हैं, बच्चे बहुत अच्छा योग करो, ये योग अग्नि है, इससे तुम्हारे पाप जलकर नष्ट हो जाएंगे। विनाश तो ऐसी होली का है जिसमें सभी के शरीर जल जाएंगे और आत्मा पावन होकर अपने घर चली जाएगी। तो बहुत गहरी बातें आज बाबा सुना रहे हैं। जिन्होंने बहुत योग लगाया, जिन्होंने अपने सब पाप नष्ट कर लिए, उनकी माला बनती है। वो कोई सजा नहीं खाते हैं। ये माला युगलों की माला है, ये माला सन्यासियों की नहीं होती, सिंगल की नहीं बनती, इसलिए डबल दाने दिखाए जाते हैं। और फिर जो उनको ऐसा महान बनाने वाला है, श्रेष्ठ फूल बनाने वाला है, वो सबसे बड़ा फूल ऊपर। तो ये माला, हमें इस माला में आने का Purusharth करना चाहिए। जो माला माल होंगे, जिन्होंने योग से अपने सब विकर्म नष्ट कर दिए होंगे, जो संपूर्ण पवित्र बन जाएंगे, जिन्होंने मैंपन को पूरी तरह जीत लिया होगा, जो श्रेष्ठ स्वमानधारी बन जाएंगे, जो विश्व सेवा में लग जाएंगे, वो इस माला के दाने बनेंगे। तो बाबा हमें बहुत अच्छी प्रेरणा बार बार दे रहे हैं, तुम्हें योग युक्त होना है, सभी पापों को समाप्त करना है और कोई पाप अब तुमसे ना हो। क्रोध के द्वारा भी बहुत पाप होते हैं, एक के संग से तुम्हारी सदगति हो जाती है, रावण माया के संग से तुम्हारी दुर्गति हुई है। अब इस बुरे संग से भी बचना है। कई बाबा के बच्चे बुरे संग में जाकर बाबा के संग को छोड़ देते हैं, कुसंग में आ जाते हैं। ये भी रावण का संग होता है। इससे गिरावट हो जाती है, गिरती कला हो जाती है, जीवन नैया डूब जाती है। बाबा तो हम सबको चढ़ाने आया है, एक ही बार तो उसका संग मिलता है, उसको भी अगर छोड़ दिया तो फिर तो वो कभी मिलेगा नहीं, फिर तो भक्ति में पुकारते ही रहेंगे, उसकी ओर प्यासी नजरों से देखा करेंगे, प्यार भरी नजरों से नहीं। उसको कहा करेंगे सुनता नहीं है, क्योंकि हमने उसकी नहीं सुनी। तो बहुत सुंदर समय चल रहा है। बाबा वरदान में बहुत ही गहरी बात कह रहे हैं। भिन्न भिन्न कर्मों में बाप से भिन्न भिन्न संबंधों की स्मृति में रहकर ईश्वरीय रस प्राप्त करो। कभी वो सखा सखी है, कभी वो जीवन साथी है, कभी दिल शिकस्त हो जाए तो सर्वशक्तिवान मेरे साथ है, कभी उसको खुदा दोस्त बना लो, कभी बाप है वो मेरा, कभी शिक्षक है, कभी परम सदगुरु है। भिन्न भिन्न रूप से उसे याद करो तो स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। बाप को फॉलो करना माना संपूर्ण स्थिति तक पहुंचना, तो उसको हमें फॉलो करते ही चलना है। तो आज सारा दिन हम भिन्न भिन्न संबंधों से उसे याद करेंगे, वो मेरा खुदा दोस्त है। मन की बात करनी है तो समस्याएं आ गई तो वो मेरा साथी है, कोई निगेटिविटी आ गई तो सर्वशक्तिवान है मेरे साथ है। इस तरह भिन्न भिन्न संबंधों को स्मृति में लाएंगे। आप ये भी लक्ष्य रख सकते हैं, भिन्न भिन्न कर्मों में भिन्न भिन्न संबंधों को लाएं, या सवेरे इस संबंध से, दोपहर तक इस संबंध से, इवनिंग में इस संबंध से, रात को इस संबंध से उसके साथ का रस लेंगे तो बहुत अच्छे अनुभव होंगे। Om Shanti.
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube dot com slash T V Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.